Welcome students to chemistry concept, this is Pankaj Singh और आज हम केमिस्ट्री की बात नहीं करने वाले बिल्कुल भी। एक्चुअली बहुत दिनों से लोग मुझसे पूछ रहे हैं कि मैं अपनी वीडियोस बनाने के लिए कौन से सॉफ्टवेयर का यूज़ करता हूँ। तो आज I am going to explain you which software do I use. I use Camtasia Studio. इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे यूज़ करते हैं, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, दैट्स वाई आई डिसाइडेड कि मैं इसका पूरा का पूरा ट्यूटोरियल बना दूँ इसके बारे में भी एक। सो लेट्स स्टार्ट। आपकी स्क्रीन पर जो दिख रहा है ये camtasia स्टूडियो है, नाम दिख रहा होगा कॉर्नर में आपको camtasia स्टूडियो। आप इंस्टॉल करेंगे, ओपन करेंगे, आपको ऐसा दिखाई देगा, ठीक है। अच्छा बढ़िया। अब जब इसको पूरा ओपन कर लेंगे क्लास आप, मैंने बैकग्राउंड में एक पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन खोल रखी है ब्लैक कलर का बैकग्राउंड के साथ, ठीक है। तो क्लास इसे ओपन करने के बाद जो सबसे पहला काम आपको करना है वो करना है, यहाँ दिख रहा है आपको record the screen, record the screen. इस रिकॉर्ड द स्क्रीन पे करिए क्लिक। क्लिक किया आपने, देखिए यहाँ नीचे एक रिकॉर्डर खुल गया है। अब आपकी मर्जी है, यहाँ पे ऑडियो का ऑप्शन है, मैंने ऑन रखा हुआ है, या वेबकैम का ऑप्शन है, मैंने ऑफ किया हुआ है, मैं एक्सटर्नल वेबकैम यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। आपको ऑन करना है आप ऑन कर लीजिए। कस्टम ऑप्शन गिवन है, अगर आपको कोई पर्टिकुलर स्क्रीन कैप्चर करनी है तो आप कस्टम पे क्लिक करिए, पूरी स्क्रीन कैप्चर करनी है आप फुल स्क्रीन करिए। बेसिकली ये सॉफ्टवेयर करता क्या है, ये पूरी स्क्रीन को कैप्चर करता है आपकी, जो भी स्क्रीन पे हो रहा होगा सब कैप्चर हो जाएगा, screen recorder है। तो मैंने उसे फुल स्क्रीन पे कर दिया, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, एक पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन को फुल स्क्रीन में चलाऊंगा, फुल स्क्रीन पे, ठीक है। ये खुल गई, जो भी मेरी स्क्रीन पे होगा सब रिकॉर्ड हो रहा होगा अलॉन्ग विद वॉइस। वेबकैम मैंने ऑफ किया हुआ है, अदरवाइज मेरी वीडियो भी रिकॉर्ड होती मैं दिख रहा हूँ। अच्छा, उसके बाद क्या करना है, कुछ नहीं, बस इस रिकॉर्ड वाले बटन पे क्लिक करना है। किया आपने, थ्री टू वन, रिकॉर्डिंग शुरू, रिकॉर्डिंग शुरू, ठीक है। अब क्या करना है क्लास, आप इस पे ये पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में ना, ये मैंने पीपीटी खोली है स्क्रीन पे, ब्लैक कलर की स्क्रीन है बट ये पीपीटी है। राइट साइड कॉर्नर में कुछ कंट्रोल्स होते हैं क्लास, यहाँ आपको पेन का कंट्रोल दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करिए, इंक चूज करिए, ठीक है, यहाँ से बॉल पेन चूज करिए, इंक का कलर चूज करिए वाइट, और लिखना शुरू करिए। मैं अपना फेवरेट चीज़ बनाता हूँ, बेंजीन, बेंजल्डिहाइड, जो भी आपको बनाना है, ठीक है। The molecule reacting with H C L to form what, जो भी आपको करना है, जो भी एक्सप्लेन करना है इस प्रेजेंटेशन पे करो। ब्लैक यूज़ किए आपने, वाइट वाइट जो भी यूज़ करना है। एक बार आपकी वीडियो बन गई, प्रेस एफ टेन, रिकॉर्डिंग शुरू। रिकॉर्डिंग शुरू,
अब रिकॉर्डिंग शुरू, रिकॉर्डिंग शुरू।
ठीक है। आपको पेन का कंट्रोल दिख रहा है, ठीक है।
बस यहाँ आपको पेन का कंट्रोल दिख रहा है, ठीक है।
यहाँ से और लिखना जो कुछ रिकॉर्ड टेक्स्ट है पॉज करिए।
यहाँ से और लिखना शुरू करिए।
क्लास यहाँ जाइए आप सेव एंड एडिट पे, click on save and edit. आपको जिस भी लोकेशन पे, लेट्स से मैं डेस्कटॉप पे कैप्चर वन के नाम से इसको सेव कर देता हूं। जैसे आप सेव क्लिक करेंगे क्लास, थोड़ी देर में देखिए क्या होता है, एडिटर खुल गया, एडिटर खुल गया ऑडियो वीडियो टाइमलाइन के साथ। किस डायमेंशन में वीडियो रिकॉर्ड करनी है आपको, मैं चूज करता हूं one two eight zero into seven twenty YouTube के लिए। ओके करिए, ठीक है, डन। सेंटर पे क्लिक करके देखिए क्लास, देखिए येलो लाइंस आ रही हैं प्रॉपरली चारों तरफ, मीन्स आपका ये सेंटर पे है। सेंटर पे नहीं होगा तो इसे ड्रैग करके ले आइए, मैंने कर दिया। अब देखिए जब मैं सेंटर पे क्लिक करूंगा कॉर्नर्स पे येलो लाइन आ रही है, ये सिर्फ ऑप्शनल चीज है। अब देखिए नीचे ना आपको ये ऑडियो वीडियो दिख रहा होगा। अब ये आपकी मर्जी, आप जो एडिटिंग चाहें, जिससे चाहें, कट करना चाहें। फॉर एग्जांपल लेट्स से जब मैं इसको आगे बढ़ाऊंगा तो देखिए जो मैंने स्क्रीन पे लिखा था दैट्स विजिबल नाउ, है ना। मैं अगर कट करना चाहूँ, लेट्स से एंड का पोर्शन थोड़ा सा एक्स्ट्रा दिख रहा है, मैंने ड्रैग करके कट पे क्लिक किया, ये कट गया। नहीं करना चाहता कोई बात नहीं, whatever editing I want. Let's say मैं स्टार्टिंग में ध्यान है मैं हमेशा एक लोगो यूज़ करता हूँ, तो उसके लिए क्या करना है, देखो ये जूम आउट जूम इन हो जाएगा। जो मैं स्टार्टिंग में लोगो ऐड करता हूँ, import the media, when I import the media, ये रहा मेरा लोगो, यहाँ इसमें भी लगाऊंगा, इस वीडियो में भी लगाऊंगा, ओपन दिस, ठीक है। ये मेरी वो इंट्रो वीडियो है। अब देखिए मुझे ये वीडियो के स्टार्टिंग में जोड़ना है, तो ये जो दिख रहा है ना आपको ऑडियो वीडियो नीचे ट्रैक वन ट्रैक टू, इसको थोड़ा सा साइड में करिए पकड़ के, थोड़ा स्पेस बनाइए और इसको ड्रैग करके किसी भी एक ट्रैक पे छोड़ दीजिए। अब इनको एडजस्ट कर दो, ठीक है। वीडियो कैसी दिखाई देगी स्टार्टिंग से देख लीजिए। रिकॉर्डिंग शुरू,
रिकॉर्डिंग शुरू।
ठीक है, डन। अब और भी कुछ लगाना है, कर लेते हैं भाई। ये ट्रांसपेरेंट वाला लोगो भी ले आते हैं, इसको ड्रैग करिए, इसे ट्रैक फोर पे छोड़ दिया मैंने। जो भी करना है नए नए ट्रैक पे ऐड करते, अगर करना है तो, नहीं करना तो ये सब करने की जरूरत ही नहीं है क्लास, ठीक है।
ये तो मैं आपको एडिटिंग सिखा रहा हूँ, ठीक है। इसको ऐसे जहाँ भी आपको, मतलब लेट्स से मैं चाहता हूँ ये लोगो मेरा स्टार्टिंग से लेके एंड तक आता रहे, तो let's drag it to the full length. और ये जो लोगो मैंने नया ऐड किया था इसको छोटा भी कर सकता हूँ और इसकी पोजीशन मैंने ऊपर लगा दी। देखना एंड में जब वीडियो प्रोसेस हो रही होगी आपको दिख रहा होगा ऊपर अभी, ठीक है, फाइनल वीडियो के अंदर मेरी वीडियो आगे चलती रहेगी, साथ में ये लोगो भी रहेगा। अब मेरी वीडियो कैसे दिखने वाली है फाइनल, ये देखिए, it will look like this. And the logo part, the intro part and here the video starts.
रिकॉर्डिंग शुरू। recording शुरू।
जो, जो भी मैंने कहा था सब यहाँ दिख रहा है।
रिकॉर्डिंग
ये सब अगर आपको करना है तो ठीक है, नहीं करना था तो ये सब एडिटिंग वेडिटिंग वाला पार्ट छोड़िए, स्किप करने की ज़रूरत ही नहीं है, ये सब करने की ज़रूरत ही नहीं है, स्किप करिए। जैसे ही ये फाइल ओपन हुई थी, आपको एडिटिंग नहीं करनी तो simply click on produce and share. जितनी बड़ी वीडियो चाहिए, अगेन मैं हमेशा ये एच डी सेवन ट्वेंटी लेके चलता हूँ, चूज करिए, नेक्स्ट पे क्लिक करिए, अपनी लोकेशन चूज करिए। मैं सेव कर देता हूँ इसे camtasia के नाम से अपने डाउनलोड्स में, और इस पे क्लिक करते हैं फिनिश पे। ये वीडियो हो रही है प्रोसेस, स्पीड बहुत फास्ट है, छोटी सी वीडियो थी, अदरवाइज ये बहुत बड़ी होती है। जैसे खत्म होगा वीडियो इज रेडी। मैं दिखाऊंगा आपको, वैसे तो आप देख ही रहे हैं वीडियो ऑलरेडी, बट फिर भी दिखाएंगे आपको। देखिए डन, और डन होते के साथ ये खुल गई मेरी वीडियो। देखिए कैसे दिख रही है। Let me open, let, let is, let this one open.
Recording शुरू।
Recording शुरू।
रिकॉर्डिंग शुरू।
से बॉल पेन चूज करिए, बेंजल्डिहाइड करना है, जो भी एक्सप्लेन करना है इस प्रेजेंट।
रिकॉर्डिंग शुरू। मैंने कुछ बॉल पेन चूज करिए, बेंजल्डिहाइड है, जो भी एक्सप्लेन करना है इस प्रेजेंट।
आई होप सब समझ में आया हो। बहुत सारे डाउट्स होंगे, बार बार देखना इस वीडियो को, आप सीख जाएंगे। डाउट्स होंगे, कोई भी दिक्कत आएगी, कहाँ एडिटिंग करनी है, कैसे करनी है, कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, जो आता है वो सबको आना चाहिए। Okay class, thanks, bye, take care.